Shobha Rani Kushwaha को राजनीति अपने पति बनवारी लाल कुशवाहा से मिली है। बनवारी लाल कुशवाहा साल 2013 में बसपा की टिकट से चुनाव लड़े और कांग्रेस के बनवारी लाल शर्मा को करीब 9000 वोटों के अंतर से हराकर विधायक बने थे। दिसंबर 2016 में बनवारी लाल कुशवाहा एक हत्या के प्रयास के मामले में जेल चले गए और पति के जेल जाने के बाद शोभा रानी कुशवाहा ने भाजपा का दामन थाम लिया। साल 2017 में धौलपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव हुए और कांग्रेस ने बनवारी लाल शर्मा को और भाजपा ने शोभा रानी कुशवाहा को चुनावी मैदान में उतार दिया। धौलपुर विधानसभा सीट पर कुशवाहा परिवार का दबदबा माना जाता है। चुनाव हुए और जब परिणाम आए तो यह चुनाव शोभा रानी कुशवाहा ने करीब अड़तीस हजार वोटों के अंतर से जीत लिया और पहली बार राजस्थान विधानसभा की दहलीज पर पहुंची। अब 2018 का विधानसभा चुनाव होना था। कांग्रेस ने बनवारी लाल शर्मा की टिकट काटकर शिवचरण सिंह कुशवाहा को और भाजपा ने फिर से शोभा रानी कुशवाहा पर भरोसा जताया। सूबे के सियासी गणित के हिसाब से 2018 में कांग्रेस की सरकार बनना लगभग तय था, इसलिए शोभा रानी कुशवाहा के लिए भी यह चुनाव संघर्षों से भरा होने वाला था। सूबे में तो कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन धौलपुर में फिर से शोभा रानी कुशवाहा करीब उन्नीस हजार वोटों के अंतर से जीत कांग्रेस के शिवचरण कुशवाहा को मात दे दी। जून 2022 में हुए राज्यसभा चुनाव में शोभा रानी कुशवाहा ने भाजपा के पक्ष में वोट ना डालकर कांग्रेस के प्रमोद तिवारी के पक्ष में वोट दिया, जिसके बाद शोभा रानी कुशवाहा को भाजपा से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। वैसे शोभा रानी कुशवाहा उद्योगपति परिवार से आती है। कुशवाहा का पीहर उत्तर प्रदेश के झांसी में है और ससुराल धौलपुर के जमालपुर गांव में है।